नमस्कार दोस्तों 26 अप्रैल 2021 के daily news एनालिसिस में आपका स्वागत है। चार ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आज की, चार मैं आपको बताता हूँ। पहली जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, सरकार ने लिक्विड ऑक्सीजन का बैन सॉरी लिक्विड ऑक्सीजन का प्रयोग नॉन मेडिकल पर्पसेस के लिए बैन कर दिया है। हालाँकि कुछ ऐसे एसेंशियल पर्पसेस हैं जिसके लिए अभी भी आप लिक्विड ऑक्सीजन का प्रयोग कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आप बात करो फार्मास्यूटिकल सेक्टर की, आप बात करो पेट्रोलियम सेक्टर की, आप बात करो न्यूक्लियर एनर्जी सेक्टर की, आप बात करो स्टील सेक्टर की, कहीं ना कहीं ऐसी नौ इंडस्ट्रीज हैं जिनका काम अगर बंद हो जाता है तो हमारी इकोनॉमी ठप बैठ जाएगी। तो भाई पेट्रोलियम तो प्रोड्यूस करना ही है, कल की डेट में अगर पेट्रोल, क्रूड ऑयल, डीजल मिलना बंद हो गया तो सड़कों पे गाड़ियाँ चलनी बंद हो जाएँगी। तो आप कह सकते हो ये बहुत एसेंशियल है। फार्मास्यूटिकल मतलब दवाई बनाने में भी लिक्विड ऑक्सीजन का प्रयोग होता है, तो उसके लिए चाहिए चाहिए। तो इस प्रकार की नाइन इंडस्ट्रीज में लिक्विड ऑक्सीजन के प्रयोग को अलाउ किया गया। उसके अलावा किसी और इंडस्ट्री में लिक्विड ऑक्सीजन के प्रयोग को फिलहाल के लिए बैन कर दिया गया है और यह बोला गया कि लिक्विड ऑक्सीजन केवल मेडिकल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल होगी। When it comes to liquid oxygen, मैंने लिक्विड ऑक्सीजन के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है दो से तीन दिन पहले, जिसका टाइटल था oxygen shortage for COVID nineteen patients. यहाँ पे मैंने बताया है कि मेडिकल ऑक्सीजन को कैसे प्रयोग किया जाता है। और मैं आपको बता दूँ, जो लिक्विफाइड ऑक्सीजन होती है ये इंडस्ट्रियल पर्पसेस में भी इस्तेमाल होती है और इसको मेडिकल पर्पसेस के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। और बेसिकली जो लिक्विड ऑक्सीजन होती है मेडिकल पर्पसेस में, वो लोग जो सांस नहीं ले पा रहे, वो लोग जिनका ऑपरेशन चल रहा है, वो लोग जो वेंटिलेटर पे हैं, उनको ऑक्सीजन दी जाती है इस लिक्विड ऑक्सीजन के थ्रू। लिक्विड ऑक्सीजन हॉस्पिटल्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होती है। रिसेंटली ही नासिक में डॉक्टर जाकिर हुसैन हॉस्पिटल में ये जो लिक्विड ऑक्सीजन थी वो लीक कर गई थी, जिसके चलते 24 पेशेंट्स को लिक्विड ऑक्सीजन नहीं मिल पाई जो वेंटिलेटर्स पे थे और उनकी जान चली गई। तो यहाँ पे डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को इन्वोक करते हुए केंद्र सरकार ने स्ट्रिक्ट तौर पर राज्य की सरकारों को ये इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि भाई लिक्विड ऑक्सीजन को अगर नौ इंडस्ट्रीज छोड़ दी जाए तो बाकी हर जगह पे मेडिकल पर्पसेस के लिए आप डाइवर्ट करिए। आप इसको इन नौ इंडस्ट्रीज के अलावा जिसमें pharmaceutical, petroleum, nuclear energy, steel sectors हैं, इनके अलावा आप किसी और सेक्टर में नहीं लगा सकते। आपको केवल मेडिकल पर्पसेस के लिए सारी की सारी लिक्विड ऑक्सीजन को डाइवर्ट करना है। एट द सेम टाइम मैंने कुछ दिन पहले के Current Affairs में यह भी बताया था कि सरकार ने प्लान किया है पचास हजार मैट्रिक टन ऑफ कह सकते हो ऑक्सीजन को इंडिया में इंपोर्ट किया जाएगा और उसके ऊपर जो बेसिक कस्टम ड्यूटीज हैं और जो सेस था इसको भी वेव ऑफ कर दिया था सरकार ने। रिसेंटली जो ऑर्डर इशू किया गया है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के अंदर, ये ऑर्डर इशू किया गया है होम सेक्रेटरी के द्वारा, यूनियन होम सेक्रेटरी के द्वारा। और ये जो यूनियन होम सेक्रेटरी होता है ये नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी का चेयरमैन भी होता है। वो नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी जो कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के अंदर बनाई गई है। तो ये ऑर्डर क्या बोलता है? ऑर्डर ये बोलता है कि भैया सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑक्सीजन सप्लाई की जो सिचुएशन है देश में उसको एसेस किया और ये पता किया कि अभी के लिए जो लिक्विड ऑक्सीजन का स्टॉक है उसका प्रोडक्शन कहीं ना कहीं, उसका जो यूज है कहीं ना कहीं मेडिकल पर्पसेस के लिए होगा और बहुत इमरजेंसी फेज में हम लोग लिक्विड ऑक्सीजन के प्रोडक्शन को बढ़ाएँगे। अब प्रॉब्लम यह है कि जब परेशानी सर पे आके खड़ी हो गई है तब सरकार प्रोडक्शन बढ़ा रही है, पहले से प्रोडक्शन बढ़ा के रखनी चाहिए थी।
यहाँ पे जो ऑर्डर इशू किया गया है वो याद रखिए कहाँ पे इशू किया गया, तो it is issued under section 10 clause 2 sub clause I and section 65 of disaster management act. तो यहाँ पे स्टेट्स को इंश्योर करना है कि liquid oxygen non medical purposes के लिए इस्तेमाल ना हो। जैसा कि मैंने बताया, नीचे कुछ आपको इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा पॉइंट्स दे रखे हैं कि लिक्विड ऑक्सीजन एक इंडस्ट्रियल गैस की तरह भी प्रयोग होती और कहीं ना कहीं इसको मेडिकल पर्पसेस के लिए भी प्रयोग किया जाता है। इस लिक्विड ऑक्सीजन को बनाया कैसे जाता है? तो भाई जो नेचुरली एयर हमारे एटमॉस्फेयर में एग्जिस्ट करती है, इस एयर का फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन किया जाता है क्रायोजेनिक एयर सेपरेशन प्लांट में और उसके थ्रू लिक्विड ऑक्सीजन को बनाया जाता है। लिक्विड ऑक्सीजन को ऑक्सीडाइजर की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है और गैसियस ऑक्सीजन की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है for breathing in hospital. Steel sector में इसको एक ऑक्सीडाइजर की तरह इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में आप कंबंशन कर सकते हो। देखिए कंट्रोल्ड प्रकार से किसी भी इंडस्ट्रियल प्रोसेस में कुछ जलाने के लिए ऑक्सीजन इन्फ्यूज करनी पड़ेगी, तो बेसिकली इसलिए लिक्विड ऑक्सीजन का प्रयोग इंडस्ट्रीज में भी होता है। हाई एल्टीट्यूड एयरक्राफ्ट फ्लाइट्स में जो आप देखोगे कि पायलट्स वगैरह उड़ते हैं हमारे फाइटर जेट्स को लेके, उनके एयरक्राफ्ट के अंदर भी लिक्विड ऑक्सीजन के टैंक्स लगे होते हैं। आप देखो कि उनके नाक के सामने एक बड़ा सा सॉकेट लगा होता है, वो उनको लिक्विड ऑक्सीजन दे रहा होता है। क्योंकि वो उतनी स्पीड से उतनी ऊंचाई में उड़ रहे हैं तो वहां पे नेचुरली तो देखिए ऑक्सीजन होगी नहीं, तो कहीं ना कहीं आपको पाइप से ऑक्सीजन का सप्लाई देनी पड़ेगी। 1877 में पहली बार लुइस पॉल कैलिटेट फ्रांस में और रॉल पिक्टेट स्विट्जरलैंड में इन्होंने पहली ड्रॉपलेट्स ऑफ लिक्विड एयर को बनाया था हमारी एटमॉस्फेरिक एयर के थ्रू। 1883 में Polish philosophers Polish professors Zygmunt Wróblewski और कैरोल ऑल्सवेस्की ने first measurable quantity of liquid oxygen को पैदा किया था। तो अब भाई साहब जब लिक्विड ऑक्सीजन इतनी न्यूज में है तो इससे रिलेटेड छोटी-छोटी बातें भी अब बाहर आएंगी। जनरल स्टडीज पेपर 2 के रिस्पेक्ट में government policies and interventions for development in various sectors and issues arising out of the design and implementation, और दूसरा issues related to development and management of social sector services related to health में न्यूज आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया, कर सकते हैं। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हो। मेरे चैनल Harshit Dwivedi Education की प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ, वहां पे पॉलिटी की सीरीज कंप्लीट हो चुकी है, स्पेक्ट्रम की मॉडर्न हिस्ट्री की सीरीज चल रही है, सतीश चंद्रा की मिडिल हिस्ट्री चल रही है, रमेश सिंह की इकोनॉमिक्स चल रही है, तो उसके रिस्पेक्ट में आपको वहाँ पे वीडियोस मिल जाएंगे, आप देख सकते हैं। अच्छी लगी तो ज्वाइन बटन दबा सकते हैं। एनसीईआरटी की भी वीडियोस बन रही हैं, प्लेलिस्ट वहाँ मिल जाएगी, एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी, हर चीज़ वहाँ पे अवेलेबल है। ज्योग्राफी अगर आपको तैयार करनी है तो एनसीईआरटी 6 से लेकर 12 तक की ज्योग्राफी की सीरीज देख लो। अभी इलेवंथ की ज्योग्राफी सीरीज मैं करंटली कंप्लीट कर रहा हूँ। Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ के लिए, लेक्चर्स की नोटिफिकेशन के लिए इंस्टाग्राम पे फॉलो करके जुड़ सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज है ground water depletion may reduce winter cropping intensity by 20% in India. देखिए हमारे देश में तीन प्रकार की क्रॉप्स बोई जाती हैं, खरीफ क्रॉप, राबी क्रॉप और जायद क्रॉप। यहाँ पे जो खरीफ क्रॉप होती है ना, इस खरीफ क्रॉप को लेट अक्टूबर में सो किया जाता है या अर्ली नवंबर में सो किया जाता है और स्प्रिंग के दौरान यानी मार्च अप्रैल के लगभग पे इसको काट लिया जाता है, हार्वेस्ट कर लिया जाता है।
अगर आप राबी सीजन की क्रॉप की बात करो तो राबी सीजन जो कि विंटर क्रॉप है, चूंकि आप इसको सो कब कर रहे हो तो लेट अक्टूबर में इसको सो कर रहे हो, नवंबर में सो कर रहे हो, काट कब रहे हो तो मार्च अप्रैल के समय पे काट रहे हो, तो विंटर में सो कर रहे हो तो इसको आप बोलोगे विंटर क्रॉप। तो कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है? वीट सबसे इंपॉर्टेंट है, दूसरे नंबर पे बार्ले, फिर मस्टर्ड, पीस, ग्राम, ये सब आप कह सकते हो इंपॉर्टेंट विंटर क्रॉप्स हैं और इसीलिए इनको राबी सीजन की क्रॉप्स कहा जाता है। उसी प्रकार से समर सीजन की क्रॉप्स को खरीफ क्रॉप कहा जाता है। राबी और खरीफ के बीच में जो क्रॉप्स बोई जाती हैं जैसे कि वाटरमेलन, मस्क मेलन, इनको क्या बोला जाता है? तो इनको जायद बोला जाता है। तो अब बात यहाँ पे है राबी सीजन की। राबी सीजन विंटर सीजन है और विंटर सीजन के दौरान देखिए पानी नहीं बरसता है। साउथ इंडिया के कुछ पोर्शंस में चले जाइए, आप कह लीजिए वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस के लिए राजस्थान के कुछ इलाकों में चले जाओ तो वहां भले थोड़ा बहुत पानी बरस जाए, बाकी इंडिया में विंटर सीजन के दौरान पानी नहीं बरसता है। तो विंटर सीजन के दौरान जब पानी नहीं बरसता है तो आप कह सकते हो कि आप ड्राई मौसम में यहाँ पे खेती कर रहे हो और ड्राई मौसम में आपको बारिश का पानी तो मिलेगा नहीं, तो पानी कहाँ से लाओगे? तो पानी या तो जो आपने गड्ढे खोद रखे हैं जमीन में उससे लेके आओगे, या फिर आप ट्यूबवेल गाड़ के ग्राउंड वाटर निकालोगे, या फिर आप कैनाल्स के थ्रू पानी लेके आओगे, तो किसी रिवर से आपने कैनाल खोद रखी होगी उससे पानी लेके आओ। तो बेसिकली विंटर सीजन में जब ड्राई सीजन है, मानसून के थ्रू पानी नहीं बरस रहा है, तो इरिगेशन के लिए पानी लाने के ये तीन तरीके। अब इन तीन इरिगेशन के तरीकों में जो सबसे ज्यादा यूज तरीका है वो है ट्यूबवेल्स के थ्रू पानी खींचना। ट्यूबवेल्स के थ्रू आप पानी किसका खींच रहे हो? ग्राउंड वाटर का पानी खींच रहे हो। अभी के लिए अगर आप वीट की बात करो जो कि एक राबी क्रॉप है, वीट आप कह सकते हो दुनिया भर में सेकंड नंबर पे सबसे ज्यादा वीट कौन पैदा करता है? इंडिया पैदा करता है। और इंडिया में 30 मिलियन हेक्टेयर्स यानी 3 करोड़ हेक्टेयर्स लैंड वीट को प्रोड्यूस करने में इस्तेमाल किया जाता है। अब आते हैं मेन न्यूज पे। मेन न्यूज ये है कि India is the second largest producer of wheat, हमें पता है। 3 करोड़ हेक्टेयर्स वीट के लिए है, हमें पता है। लेकिन चूंकि ग्राउंड वाटर डिप्लीट हो रहा है तो 2025 तक जितना इलाका हम यहाँ पे वीट को उगाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, ये इलाका 20% तक कम हो सकता है। मतलब ये जो लैंड की इंटेंसिटी है, बेसिकली ये जो ग्रॉस 30 मिलियन हेक्टेयर्स के ऊपर हम लोग वीट की खेती कर रहे हैं, ये 30 मिलियन हेक्टेयर्स 20% तक कम हो सकता है। तो 30 मिलियन हेक्टेयर्स का 20% कितना हो गया? तो हो गया भाई 6 मिलियन हेक्टेयर्स, मतलब 24 मिलियन हेक्टेयर्स तक जमीन पे हो सकता है 2025 तक वीट की खेती हो, बाकी पे खेती ना हो पाए। क्यों? क्योंकि पानी नहीं अवेलेबल होगा, ग्राउंड वाटर एलिमिनेट हो जाएगा, और ग्राउंड वाटर एलिमिनेट हो जाएगा तो सिंचाई कहां से करोगे, इरिगेशन कहां से करोगे? जब इरिगेशन नहीं कर पाओगे तो आप क्रॉप उगा नहीं पाओगे। तो आज जो 30 million hectare gross crop area लेके आ रहे हो वीट के रिस्पेक्ट में, वो बाद में हो सकता है 24 मिलियन हेक्टेयर ही बने, और इसका बाकी विंटर क्रॉप्स पे भी फर्क आएगा, बार्ले पे भी फर्क आएगा, मस्टर्ड पे भी फर्क आएगा, पीस पे भी फर्क आएगा। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। एक डाटा यहाँ पे निकाला गया है सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड के द्वारा। सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड का डाटा ये बोलता है कि भाई हमारे देश के 13% गांव उन इलाकों में पड़ते हैं जो इलाके क्रिटिकली वाटर डिप्लीटेड रीजन्स हैं। क्रिटिकली वाटर डिप्लीटेड रीजन्स के रिस्पेक्ट में यह बोला जा रहा है कि जल्दी ही इनके पास जो भी ग्राउंड वाटर बचा है वहां से पानी निकलना बंद हो जाएगा। और इन इलाकों में हमारे देश के 13% गांव हैं। तो कुल मिला के ये जो 13% गांव हैं, ये हो सकता है कि अपना सिक्सटी पर, sixty eight percent of the cropped area ये आप कह सकते हो खो दें। तो अगर इनके पास 100 हेक्टेयर इलाका है तो हो सकता है इनके पास 32 हेक्टेयर इलाका ही बचे, उसके लायक ही पानी बचे इरिगेशन का। 68% इलाके में ये इरिगेशन कर ही ना पाए। तो इस हद तक हालात हैं। ज़्यादातर ये जो इलाका है वो नॉर्थ वेस्ट इंडिया और सेंट्रल इंडिया में पड़ता है। तो सेंट्रल इंडिया में बहुत से ड्राई स्टेट्स हैं। सेंट्रल इंडिया में आपको मध्य प्रदेश मिल जाएगा, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में पंजाब, हरियाणा, राजस्थान मिल जाएगा। तो इन इलाकों में ये जो एक्सेसिव ग्राउंड वाटर को इस्तेमाल करके इरिगेशन किया जा रहा है, घड़ा जल्दी ही भरने वाला है, ये स्टडी ये बताने की कोशिश कर रही है। जनरल स्टडीज पेपर 3 में major crops, cropping patterns, different types of irrigation और इरिगेशन सिस्टम्स में आपको ये पर्टिकुलर न्यूज काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है 384 rescued, 10 bodies recovered in Uttarakhand avalanche. एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है रिसेंटली उत्तराखंड का एवलांच। अभी कोविड की क्राइसिस इतनी बड़ी हो रही है ना कि इस प्रकार के एवलांचेस पे किसी का ध्यान नहीं जा रहा है, न्यूज रिपोर्टिंग भी इनको कम मिल रही है। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का एक डिटैचमेंट था, एक लेबर कैंप था, वहां बहुत सारे लोग रुके हुए थे। एकदम से एक एवलांच आया और बहुत सारा डेब्री और बर्फ आके इस कैंप के ऊपर गिर गया, जिसके चलते यहाँ पे बहुत सारे लोगों की जान गई और बहुत सारे लोग लापता हैं। तो इसके लिए जो सर्च एंड रेस्क्यू एफर्ट चलाया गया उसमें 10 तो डेड बॉडीज मिली हैं, तो दस कन्फ-, 10 कंफर्म डेड हैं, और आप कह सकते हो 384 पर्सन को कहीं ना कहीं रेस्क्यू किया गया। ये हुआ कहाँ है? तो उत्तराखंड में जो जोशीमठ नाम की जगह उसके नॉर्थ में हुआ है। तो एवलांचेस क्या होते हैं? एवलांचेस एक रैपिड फ्लो है स्नो का, एक हिल या माउंटेन की स्लोप के ऊपर से बर्फ एकदम तेजी से बहती हुई नीचे की तरफ गिरे तो इसको आप बोलते हैं एवलांच। एवलांच में स्नो तो होती है, साथ साथ बहुत बड़ा हवा का गश भी मूव करता है, और रास्ते में अगर एवलांच बहुत स्ट्रांग है तो पेड़, रॉक्स, ट्री सबको उखाड़ता हुआ लेके जाएगा अपने साथ। तो आपको पता है कि जो हिल्स होते हैं उनकी स्लेब पे मतलब स्लोप पे छोटे-छोटे पौधे, पेड़, रॉक्स, बहुत प्रकार की चीजें होती है। तो ऊपर से अगर बल्क में भारी मटेरियल नीचे की तरफ गिरता हुआ आएगा तो नीचे जो स्लोप पे मटेरियल टिका हुआ था उसको भी वो उड़ा ले जाएगा अपने साथ, और जब नीचे पहुंचेगा तो इतने हैवी फोर्स से पहुंचेगा कि जो कुछ भी नीचे होगा उसको दबा देगा, तबाह कर देगा। समझ गए? और आज की डेट में ये जो एवलांचेस की स्पीड है वो हमारे देश में बढ़ रही है, पूरी दुनिया में बढ़ रही है, उसकी बहुत सी वजह है। एक तो स्नो पैक वीकनिंग हो रही है, एक इंक्रीज प्रेसिपिटेशन हो रहा है। इंक्रीज प्रेसिपिटेशन मतलब पानी का ज्यादा बरसना, स्नो अच्छा इंक्रीज प्रेसिपिटेशन पानी का ज्यादा बरसना मतलब कि जिन जगहों पे पानी जितना नहीं बरसता था उससे ज्यादा बरसने लगा due to changing climate patterns. Snow pack weakening का मतलब क्या हो गया कि भाई किसी एक जगह पे स्नो जमी हुई है, अभी वो स्नो जमी हुई है, हार्ड है, लेकिन ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, टेम्परेचर बढ़ रहे हैं, टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो बर्फ पहले ठंडी थी वो गर्म हो रही है और गर्म हो रही तो पिघलेगी। तो जब स्नो पैक कमजोर पड़ेगा तो भाई उसका पिघल के नीचे गिरना उतना ही आसान हो जाएगा। और कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स भी हैं, ह्यूमंस, एनिमल्स, अर्थक्वेक्स। अर्थक्वेक्स आते हैं एकदम से पूरी पीछे से पृथ्वी हिल जाती है, तो पृथ्वी हिल जाती है तो ऑब्वियसली बात है ऊपर की जो सरफेस फीचर्स हैं वो भी हिलेंगे, तो भाई प्रोसेस बहुत तेज हो जाएगा एवलांच का। ह्यूमंस और एनिमल्स, एनिमल तो देखिए नेचुरल कारण है, एनिमल्स को तो हम उतना रिस्पॉन्सिबल नहीं बोल सकते, बट ह्यूमंस आते हैं एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज में, और ह्यूमंस ने कहीं ना कहीं बहुत डिग्रेडेशन किया है, पेड़ों को काटा है, अनसस्टेनेबल तरीके से डैम्स लगाए हैं वेस्टर्न घाट्स के इलाके में, जिसके चलते वेस्टर्न घाट्स के पहाड़ों में भी इस प्रकार की सीस्मिसिटी देखी गई है, जिसके चलते एवलांचेस आते हैं। तो एवलांचेस क्या होते हैं ये आपको समझ में आ गया। चार प्रकार के एवलांचेस होते हैं, बहुत बेसिक तौर पे देख लेते हैं। चार प्रकार के एवलांचेस क्या होते हैं। पहले है loose snow avalanche. Loose snow avalanche का क्या होता है कि स्टीप स्लोप है, बहुत ही आप कह सकते हो स्टीप स्लोप है, मतलब उसका जो स्लोप है कुछ इस प्रकार का है। तो इस प्रकार एक तो होता है कि ग्रेजुअल स्लोप, तो ऐसा है धीरे धीरे नीचे जा रहा है। एक है बिल्कुल ही भैया स्टीप है कि भैया एकदम चीज नीचे गिरी ऐसे, समझ गए। तो होता यह कि फ्रेश स्नोफॉल हुई, अभी उस फ्रेश स्नोफॉल को सेटल होने का टाइम नहीं मिला, ऊपर से सनलाइट आ गई, तो सनलाइट ने जो भी थोड़ी बहुत स्नोफॉल थी उसके टेम्परेचर को गर्म कर दिया, तो एकदम से बर्फ पिघल के नीचे गिरने लगी। इसको आप बोल सकते हो लूज स्लो एवलांच। फिर जब स्लैब एवलांच कब होता है? लूज स्लो एवलांच तब होता है, उससे पहले ही उस पर्टिकुलर सरफेस पे हो सकता है एक स्लैब बर्फ की सिल्ली पहले ही जमी हुई हो, लेकिन लूज स्लो एवलांच के प्रेशर के चलते ये जो स्लैब बर्फ की सिल्ली थी इसके ऊपर प्रेशर पड़ा और अब ये भी गिरने लगी। तो ये जो स्लैब एवलांच होता है ये जब गिरता है तो जो अमाउंट ऑफ डैमेज होता है ना वो ज्यादा होता है। अगर स्लैब थिन है, जो बर्फ की सिल्ली नीचे गिर रही है अगर वो पतली है तो ज्यादा डैमेज नहीं होगा, बट अगर मोटी है, थिक है, तो बहुत ज्यादा फैसिलिटीज होती हैं। तो लूज स्लो एवलांच बहुत बार इस slab, sorry loose snow avalanche बहुत बार इस स्लैब एवलांच को ट्रिगर करता है। स्लैब एवलांच कितना खतरनाक है इस बात पर डिपेंड करेगा कि जो स्नो गिर रही है पतली है या मोटी है। एक होता है powder snow avalanche. Powder snow avalanche में loose snow avalanche, slab avalanche और बाकी और कुछ फॉर्म्स इकट्ठे मिले हुए होते हैं। कभी-कभी जो पाउडर स्नो एवलांच की स्पीड है वो 190 माइल्स पर आवर तक भी आ सकती है, बहुत लंबे डिस्टेंस जाती है। इसमें जो मास होता है वो काफी भारी होता है, क्योंकि बेस पे जो मास होता है वो डेंस कंसंट्रेशन होता है स्नो, आइस और एयर का। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ देखिए dense concentration of snow, ice और एयर। तो पाउडर स्नो एवलांच में नीचे की तरफ डेंस कंसंट्रेशन होता है स्नो, आइस और एयर का, और ऊपर की तरफ ये जो पाउडर्ड स्नो होती है, तो नीचे डेंस कंसंट्रेशन होगा और ऊपर पाउडर्ड स्नो फॉर्म में रखी होगी। तो जब ये एवलांचेस गिरते हैं इनमें जो मास होता है वो मास बहुत ज्यादा होता है, जो इनकी स्पीड होती है वो स्पीड भी बहुत ज्यादा होती है, जिसके चलते डिस्ट्रक्शन ज्यादा होता है। वेट स्नो एवलांच शुरुआत में धीरे धीरे चलते हैं, फ्रिक्शन के चलते रास्ते की ज्यादा से ज्यादा चीजें बटोरते जाते हैं, और जैसे जैसे नीचे पहुंचते जाते हैं वैसे वैसे एकदम से इनकी स्पीड बढ़ती है, मास ज्यादा होता है, तो ये भी कहीं ना कहीं तबाही मचाते हैं। तो ये अलग अलग प्रकार के एवेलांचेस हैं, मैंने आपको काम चलाऊ तरीके समझा दिए हैं। रीजन बीइंग ज्योग्राफिकल फीचर्स हैं। एवेलांचेस की स्टडी में ही आपको ये काम आएंगे, यहाँ पे एक लिमिट से ज्यादा डिटेल में पढ़ने का कोई मतलब है नहीं। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में डिजास्टर मैनेजमेंट में चीज आपको काम आएगी। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में इंपॉर्टेंट जियोफिजिकल फिनोमिना में भी ये चीज आपको काम आ सकती है। और आज की आखिरी न्यूज कह सकते हैं कि इंपॉर्टेंट न्यूज है, RBI to issue cyber security norms for payment services. देखिए पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर, आप समझिए ये एक बहुत ब्रॉड टर्म है, समझिए बात। आपके फोन में एक पेटीएम ऐप है, उस पेटीएम के वॉलेट में आपने पैसा डाल दिया, पेटीएम यूपीआई हो गया। आपके पास एसबीआई की इंटरनेट बैंकिंग है, बैंक ऑफ बड़ौदा की है, पीएनबी के, किसी भी बैंक की है। तो ये क्या तरीके हैं? ये वो तरीके हैं जिसके थ्रू आप पेमेंट कर सकते हो। आप फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आप जोमैटो पे गए और जोमैटो पे आपका मन किया कि चलो यार कुछ खाना मंगाते हैं, तो आपने समोसे ऑर्डर कर दिए। ठीक है भाई, जोमैटो जोमैटो पे समोसे। अभी मुंबई में तो जोमैटो पे भी समोसे आते हैं, अपने लखनऊ में तो कभी भी बाहर निकलो और हर नुक्कड़ पे समोसा बिकता है। ठीक है, तो अब जैसे फॉर एग्जांपल आपने जोमैटो खोला और उससे समोसा ऑर्डर किया, तो फाइनली आप पेमेंट पे पहुंचते हो कि भाई पे बाई मतलब कैश ऑन डिलीवरी करना है या ऑनलाइन पेमेंट करना है। तो ऑनलाइन पेमेंट में आपको पेटीएम भी नजर आ जाएगा, इंटरनेट बैंकिंग भी नजर आ जाएगा, उसमें क्रेडिट कार्ड भी नजर आ जाएंगे और कहीं-कहीं आपको कुछ वॉलेट्स नजर आएंगे, जैसे मोबीक्विक वॉलेट नजर आ जाएगा, तो मोबीक्विक वॉलेट नजर आ जाएगा। हो सकता है जस्ट पे करके आपको पेमेंट एग्रीगेटर नजर आ जाए। तो ये क्या है? ये वॉलेट्स हैं, ये थर्ड पार्टी सर्विसेज हैं जिनके यहां पे आपने पैसा स्टोर नहीं किया है, लेकिन इन वॉलेट्स के साथ आपने अपने इंटरनेट बैंकिंग को हो सकता है कनेक्ट कर रखा हो, या फिर आपने हो सकता है अपने पेटीएम वॉलेट को कनेक्ट कर रखा हो। तो ये थर्ड पार्टी सर्विस की तरह काम करते हैं। इनके यहाँ पे आपने अपना पैसा पार्क नहीं कर रखा है, बट जोमैटो को पैसा पे करने के लिए अपने इंटरनेट बैंकिंग अकाउंट से आपने बीच में मोबीक्विक की सर्विसेज को इस्तेमाल कर लिया, तो एक प्रकार का पेमेंट एग्रीगेटर हो गया ये। और रिसेंटली इन पेमेंट एग्रीगेटर्स में मोबीक्विक में और जस्ट पे में कुछ डाटा ब्रीचेस हुए हैं। तो जब इस प्रकार के डाटा ब्रीचेस होते हैं तो लोगों का पैसा यहाँ पे इन्वॉल्व है। अब बेसिकली यहाँ पे देखा जाए तो लोगों का पैसा जब प्ले में आ जाता है तब कहीं ना कहीं हमारा जो फाइनेंशियल सेक्टर है, जिसमें फाइनेंस और टेक्नोलॉजी को आप मिला दो तो बोल जाता है फिनटेक। आज की डेट में सरकार हर चीज को डिजिटलाइज करने की कोशिश कर रही है और जब आप हर चीज को डिजिटलाइज करते हो तो पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि घर बैठे बैठे आप अपने अकाउंट के थ्रू पेमेंट कर रहे हो, तो पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर्स का रोल प्ले हो रहा है यहाँ पे, फिनटेक ड्रिवन पेमेंट्स हो रही है। यहाँ पे साइबर हाइजीन की जरूरत है। चाहे आपका अकाउंट किसी बैंक में हो, चाहे किसी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी में हो, अगर आप वहां से पैसा डेबिट कर रहे हो और किसी पर्टिकुलर पर्सन को प्रोवाइड कर रहे हो, तो बीच का जो पेमेंट एग्रीगेटर है ना, बीच का जो पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर है ना, वो बिल्कुल स्ट्रांग होना चाहिए। वहां पे आपके डिजिटल डाटा के लीक होने के चांसेस ना के बराबर होने चाहिए। वहां पे आपकी अकाउंट की इंफॉर्मेशन सेफ होनी चाहिए। वहां पे आपके परचेजिंग ट्रेंड्स को ज्यादा डिसेमिनेट नहीं करना है। मतलब बहुत सारे फैसिलिटीज हैं यहाँ पे। आपका पैसा तो बचाना ही है, आप जो चीज खरीद रहे हो उस चीज को कहीं ना कहीं प्राइवेट रखना है, दुनिया भर को आपको बताना नहीं कि आपको क्या खरीद रहे हो क्या नहीं खरीद रहे हो। तो बेसिकली जो सेफ्टी के पैरामीटर्स है यहाँ पे वो बहुत वाइड स्प्रेड है।
अब ये जो दो ऐप्स हैं बेसिकली ये 70 percent of the third party services को यूपीआई सिस्टम में डोमिनेट करती है। हमारा जो यूपीआई सिस्टम है, इस यूपीआई सिस्टम में बहुत सारे प्लेयर्स हैं। पेटीएम यूपीआई सिस्टम हो गया। इंडिया में एक और पॉइंट उठाया जा रहा है, जो हमारे यूपीआई पेमेंट्स हैं 70 परसेंट लगभग 80 परसेंट मार्केट दो ऐप्स ऑक्यूपाई करके बैठी है। एक तो फ़ोन पे है, आप बोलोगे फ़ोन पे का मालिक कौन है तो वॉलमार्ट है, दूसरी गूगल पे है। 40 परसेंट इंडिया का यूपीआई मार्केट फ़ोन पे के पास है और सैंतीस से अड़तीस परसेंट यूपीआई मार्केट किसके पास है, गूगल पे के पास है। तो ये दो ऐप्स भी यहाँ पे, तो देखिए अटैक तो यहाँ पे मोबीक्विक और जस्ट पे पे हुआ है, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे ओवरऑल सेक्टर की बात होगी तो ओवरऑल सेक्टर में तो गूगल पे, फोन पे, पेटीएम सब आ जाते हैं। तो ये जो पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, जो भले ही थर्ड पार्टी की तरह काम कर रहे हैं या आपकी पेमेंट्स को फैसिलिटेट कर रहे हैं या फिर इन्होंने अपना आपको वॉलेट दे रखा है जहां पे आप अपना पैसा डाल सकते हो, ये कहीं ना कहीं आपकी लाइफ को और इंडिया के डिजिटल सेक्टर को अफेक्ट कर रहे हैं। तो ऐसे केसेस में यहाँ पे साइबर हाइजीन नॉर्म्स को इंट्रोड्यूस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और यही आप कह सकते हो साइबर सिक्योरिटी नॉर्म्स रिसेंटली जल्दी ही आरबीआई इशू करेगा, ऐसा बोला जा रहा है। इस प्रकार के आप देख सकते हो साइबर हाइजीन नॉर्म्स कुछ दिन पहले बैंक्स और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज के लिए भी डिसाइड किए गए। समय समय पे आरबीआई उनको रिवाइज करता रहता है और कुछ ऐसे ही cyber security norms payment service providers के लिए यहाँ पे रिलीज किए जा रहे हैं और ये बिल्कुल सही है। क्यों सही है? क्योंकि भाई ये जो कंपनीज हैं, फोन पे हो गई, गूगल पे हो गई, पेटीएम हो गई, मोबीक्विक हो गई, जस्ट पे हो गई, ये हमारे डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर का एक मेजर पार्ट है। कहीं ना कहीं लोगों के पैसे को हैंडल करती हैं और लोगों के पैसे की जब बात आती है तो भाई रिटेल पेमेंट स्पेस का कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि स्ट्रांग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यहाँ पे एक और कंसर्न उठाया जा रहा है और बेसिकली दो ऐप्स के ऊपर यहाँ पे सवाल उठाया जा रहा है, गूगल पे के ऊपर और एक फोन पे के ऊपर। गूगल पे और फोन पे ये दो ऐसे थर्ड पार्टी प्रोवाइडर्स हैं जो कि रिटेल पेमेंट स्पेस को डोमिनेट कर रहे हैं। कुछ एक्सपर्ट्स का यह बोलना है कि भाई अगर हमारे रिटेल पेमेंट स्पेस में केवल दो ऐप्स की बादशाहत हो जाएगी, ये सही नहीं है। अगर रिटेल पेमेंट्स के स्पेस को अगर आपको कॉम्पिटिटिव रखना है तो ज्यादा प्लेयर्स को यहां पे इंट्रोड्यूस करो। केवल दो प्लेयर्स डोमिनेट कर रहे हैं, this is not good for competition. यहां पे एक और पॉइंट निकल के आता है कि ये जो यूपीआई पेमेंट है ना, यहां पे बहुत ज्यादा मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसी से घबराने की जरूरत नहीं है। क्यों घबराने की जरूरत नहीं है? क्योंकि देखिए ये बस एक फ्रंट एंड प्रोवाइड कर रहे हैं, एक बिचौलिए की तरह काम कर रहे हैं। तो अगर जोमैटो को पेमेंट करनी है और एक पर्टिकुलर पर्सन के नेट बैंकिंग अकाउंट से पेमेंट निकालनी है तो बीच में थर्ड सर्विस प्रोवाइडर की तरह ये ऐप्स काम कर रही हैं। तो लोगों के पैसे के ऊपर इनका कंट्रोल नहीं है। और कल की डेट में आराम से सरकार अपना खुद का कोई कोई थर्ड पार्टी यूपीआई सिस्टम बना सकती है। तो बेसिकली यूपीआई सिस्टम में मार्केट अगर 70 परसेंट अस्सी परसेंट कोई दो ऐप डोमिनेट कर रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो पूरे फाइनेंशियल सेक्टर को डोमिनेट कर रही है, क्योंकि ना उनका कंट्रोल है लोगों के पैसे के ऊपर। और कल की डेट में सरकार के लिए बहुत आसान होगा कि वो कोई तीसरा थर्ड पार्टी ऐप बना सकते हैं या फिर इन कंपनीज को कहीं ना कहीं रोक सकते हैं। कुल मिला के बात यहां पे ये है, सरकार डिजिटल ट्रांजैक्शंस को प्रमोट करना चाहती, सरकार चाहती कि कम से कम कैश का प्रयोग हो, ज्यादा से ज्यादा डिजिटल ट्रांजैक्शन का सब प्रयोग हो। और अगर इस चीज को प्रमोट करना है तो आप किसी भी ऐप के प्रोलिफरेशन के ऊपर लगाम मत कसो। मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसीज को कम करने के लिए आप ये कर सकते हो कि कल की डेट में कोई दूसरा थर्ड पार्टी प्लेयर मार्केट में उठना चाहे तो सरकार की पूरी मदद मिलनी चाहिए। उस समय पे सरकार फोन पे या गूगल पे को सपोर्ट ना करे, उस समय पे सरकार किसी नए प्लेयर को ऊपर उठने दे, तो आप मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसीज को आराम से अवॉइड कर सकते हो। अगर डिजिटल ट्रांजैक्शंस को बढ़ाना है तो ऑलरेडी जो ऐप्स उठ चुकी हैं, जैसे कि फोन पे और गूगल पे जैसी ऐप्स उठ चुकी हैं, इनके ऊपर फालतू के रिस्ट्रिक्शंस मत लगाइए, क्योंकि जब आप इनके ऊपर फालतू के रिस्ट्रिक्शंस लगाओगे तो कहीं ना कहीं आप डिजिटल ट्रांजैक्शंस के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाओगे, जिससे डिजिटलाइजेशन ऑफ द इकोनॉमी का जो प्रोसेस है वो स्लो हो जाएगा, जो कि हमको नहीं करना है। तो यहाँ पे एक बैलेंस उठाने की जरूरत है, जहां पे आपको डिजिटल सिक्योरिटी पे भी फोकस करना है, साथ साथ आपको इस बात को भी इंश्योर करना है कि डिजिटल ट्रांजैक्शंस होते रहें। और इसीलिए ये साइबर सिक्योरिटी नॉर्म्स बहुत सोच समझ के इंप्लीमेंट करने हैं। ये बात इस आर्टिकल में कही जा रही है। जनरल स्टडीज पेपर 3 में Indian economy and issues related to planning, mobilisation of resources, growth, development, employment में ये न्यूज आपको काम आएगी। Thank you for watching friends, have a great day. अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।